इस video mein Ham electrical के interview में air circuit breaker से रिलेटेड पूछे जाने वाले कुछ मेन क्वेश्चन और उनके answer के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपके पास भी कोई ऐसा सवाल है जिसको आपसे interview में पूछा गया है और आपको उसका answer नहीं पता हो तो उसको आप हमें नीचे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके ऊपर भी हम video बनाने की कोशिश जरूर करेंगे। तो चलिए अब शुरू करते हैं अपनी इस video को। सबसे पहला मेन सवाल ये होता है कि जो ACB यानी air circuit breaker होता है उसे ACB या air circuit breaker ही क्यों कहते हैं, उसमें ऐसा क्या होता है जिसके ऊपर इसका नाम पड़ा है। तो देखिए, हमारा कोई भी एक सर्किट ब्रेकर है उसमें हमारे मेन दो कॉन्टैक्ट होते हैं, एक मूविंग कॉन्टैक्ट होता है, दूसरा फिक्स कॉन्टैक्ट होता है। अब जब हम इस सर्किट ब्रेकर को ऑपरेट कर रहे हैं यानी इसको चालू कर रहे हैं तो जो ये हमारे दोनों कॉन्टैक्ट हैं ये आपस में एक दूसरे के साथ टच हो जाते हैं और जिससे हमारा सर्किट ब्रेकर चालू हो जाता है। अब यहाँ पे जो हमारा फिक्स वाला कॉन्टैक्ट है वो फिक्स ही रहता है और जो मूविंग कॉन्टैक्ट है वो मूव करके जो फिक्स वाला कॉन्टैक्ट है उसके साथ जाके फिक्स हो जाता है। तो ऐसे में हमारा सर्किट ब्रेकर काम करता है और जो हमारे ये दोनों कॉन्टैक्ट होते हैं मूविंग और फिक्स कॉन्टैक्ट, ये दोनों जिस मीडियम में होते हैं वहां पे हमारी सिर्फ एयर होती है, यानी जो हमारा नॉर्मल एयर प्रेशर होता है वहां पे वो होता है, इसीलिए इसको air circuit breaker कहा जाता है। अगला जो मेन क्वेश्चन वो पूछा जाता है air circuit breaker की रिले या फिर कोयल के बारे में, यानी air circuit breaker में कौन-कौन सी रिलेज या फिर कोयल लगी रहती है। तो देखिए, वैसे तो जो हमारी air circuit breaker होती हैं इनमें जो रिले या कोयल लगी होती है उनका जो सही नाम होता है वो रिलीज होता है, क्योंकि इनमें हमें इनपुट इलेक्ट्रिकली देना पड़ता है और यहाँ से जो हमें आउटपुट मिलता है वो हमें मैकेनिकली मिलता है, तो इसीलिए इनको रिलीज कहना सही रहता है। तो यहाँ पे हमें तीन रिलीज देखने को मिलती है, अंडर वोल्टेज, क्लोजिंग और ट्रिपिंग। जो हमारी ट्रिपिंग कोयल होती है या रिलीज होती है वो हमारे सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करने का काम करती है, चाहे हमारे सिस्टम में कोई फॉल्ट आया हो, वहां से सिग्नल आया हो, या फिर हमने ऑटोमेशन के द्वारा सर्किट ब्रेकर को ट्रिप होने की कमांड दी हो, या फिर टीएनसी जो स्विच है वहां से भी हमने अगर ट्रिपिंग की कमांड दी है, तो जो हमारी ये ट्रिपिंग कोयल लगी होती है ये ऑपरेट होती है और हमारे सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करने का काम करती है। ठीक ऐसे ही जो क्लोजिंग कोयल होती है, चाहे हमने ऑटोमेशन से सर्किट ब्रेकर को क्लोज करने की कमांड दी हो या फिर टीएनसी स्विच से सर्किट ब्रेकर को क्लोज होने की कमांड दी हो, तो ऐसे में जो हमारी ये क्लोजिंग कोयल है वो काम करती है। इसके अलावा जो तीसरी रहेगी यूवी यानी जिसको अंडर वोल्टेज कहा जाता है, ये अगर हमारे सिस्टम में जो वोल्टेज है वो एक लेवल से कम या फिर ज्यादा आती है तो जो हमारा माइक्रोलॉजिक कंट्रोलर होता है वो इस रिले को कमांड देता है और ये हमारी रिलीज जो है वो सर्किट ब्रेकर को ट्रिप करने का काम करती है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि electrical से जुड़ी ऐसी नॉलेज वाली video हम आपके लिए लाते रहें। Air circuit breaker की सबसे मेन सेफ्टी या रिले कौन सी होती है? तो air circuit breaker में जो मेन सेफ्टी या रिले होती है वो इसकी अंडर वोल्टेज रिले होती है।
Air circuit breaker कितने टाइप के होते हैं? तो air circuit breaker हमारे दो टाइप के होते हैं, जिनको नॉर्मली हम ईडीओ और एमडीओ कहते हैं, लेकिन इनका जो पूरा नाम होता है वो ईडीओ का इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड ड्रॉ आउट और एमडीओ का मैनुअली ऑपरेटेड ड्रॉ आउट होता है। ईडीओ और एमडीओ सर्किट ब्रेकर में क्या क्या डिफरेंस होते हैं? तो देखिए, जो हमारा ईडीओ और एमडीओ सर्किट ब्रेकर होते हैं, इनमें जो हमारा ईडीओ होता है वो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड होता है, जबकि जो हमारा एमडीओ होता है वो हमारा मैनुअली या फिर मैकेनिकली ऑपरेटेड ड्रॉ आउट होता है। यानी जो हमारा ईडीओ होता है इसको हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी से चार्ज कर सकते हैं, जबकि जो हमारा एमडीओ होता है उसको हमें मैनुअली ही चार्ज करना पड़ता है, इसको हम इलेक्ट्रिकली चार्ज नहीं कर सकते, क्योंकि जो हमारा एमडीओ होता है इसके अंदर हमें कोई भी चार्जिंग मोटर नहीं देखने को मिलती, जबकि जो हमारा ईडीओ होता है यहाँ पे हमें एक चार्जिंग मोटर देखने को मिलती है, जिसकी मदद से हम इस सर्किट ब्रेकर को चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा एक डिफरेंस ये भी होता है कि जो हमारा एमडीओ होता है उसको हम ऑटोमेशन में यूज नहीं कर सकते, जबकि जो हमारा ईडीओ सर्किट ब्रेकर होता है उसको हम ऑटोमेशन में यूज कर सकते हैं। अगर आप electrician, MST, supervisor, DG operator के बारे में सीखना चाहते हैं या इन सब की जॉब करना चाहते हैं और इंटरव्यू को क्रैक करना चाहते हैं, तो हमने आप सभी के लिए कुछ ई बुक्स यानी PDF बनाई है। उन PDF को खरीद के आप आसानी से Electrician, एमएसटी, सुपरवाइजर या फिर डीजी ऑपरेटर का जो इंटरव्यू है वो क्रैक कर सकते हैं। इन ई बुक्स को खरीदने के लिए आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करके भी इनको खरीद सकते हैं। इसके अलावा आप इन PDF या ई बुक को खरीदने के लिए हमारे व्हाट्सएप पे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद है air circuit breaker से जुड़ी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, इस वीडियो पे कमेंट कर सकते हैं और हमारी वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप इलेक्ट्रिकल की और भी जानकारी चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारी ये लेफ्ट वाली और राइट वाली दोनों वीडियो देख सकते हैं।